निक इस question में हमको दिया आवा था evaluate limit a to b integral sorry integral a to b e to the power x dx हमको इसको evaluate करना था using limit of sum देखिए limit of sum का मतलब formula लिखता हो सबसे बिल आपको integral f of x अगर a to b हम लोग के पास में होता है तो इसका formula होता है limit h tends to 0 h into f of a plus f of a plus h plus f of a plus 2h plus ऐसे करते करते f of a plus n minus 1 into h यह हमारे पास में formula होता है ठीक है तो देखें यहां पे f of x के हमें पास में e to the power x that means f of a क्या होगा e to the power a f of a plus h क्या होगा e to the power a plus h ऐसे करते करते f of a plus n minus 1 into h क्या होगा में पास में e to the power a plus n minus 1 into h ठीक है मैंने यह लिखें दिया अब क्या करूंगा बस मैं इसको formula में frame कर देता हूं देखे formula में put करूंगा सारी चीजों को तो क्या हैगा limit h tends to 0 h into e to the power a plus e to the power a plus e to the power a plus n minus 1 into h sorry a plus 2h होगा पहले ऐसे करते करते e to the power a plus n minus 1 into h ठीक है तो अब देखें यह क्या होगा में पास में limit h tends to 0 h into इसमें से e to the power a common निकाल तकता हूं मैं पास बचेका 1 plus e to the power h plus ऐसे करते करते है e to the power n minus 1 into h ठीक है तो यह हम लोग की जीपी बन गई तीक है अब उस जीपी का formula क्या होता है तीक है मैं जीपी का formula लिखता हूं सबसे पहले इसमें तो यहां पर इंप्लेमेंट करता हूं इस जीपी को यहां लिमिट h tends to zero h upon by ठीक है e to the power a तो बाहर निकाल देता है e to the power a तो आजट है मेरा जो है वो बाहर निकाल दिया है क्या बच जाएगा a देखे a है one ठीक है rr क्या है e to the power h number of terms कितना है n बोलूं ठीक है 1 से लेकर n minus 1 तो यहां है और एक यह one है तो n terms यह n है और यह h है ठीक है minus 1 whole divided by e to the power h minus 1 ठीक है अब बच इसको solve कर लेते हैं आगे अब तो क्या होगा यह देखें इसको लिखता हूं में limit h tends to 0 e to the power a as it is यह जो numerator में h है देखे यह h नम इसको नीचे लिगा जा रहा हूं तो देखा e to the power n h minus 1 upon by e to the power h minus 1 upon by h right अब देखें यह चीज तो 1 हो गई e to the power h minus 1 upon by h हमारे पास formula क्या होता है e to the power x minus 1 sorry 1 upon by x limit x tends to 0 is 1 तो देखें यह चीजी है तो इसके जगा पर लिख देता हूं मैं क्या हो देगा यह में पास में अभी limit h tends to 0 e to the power a into e to the power n h minus 1 यहां तक ठीक है अब देखें यह में को पता है हमारे पास में के n h की value क्या होगी b minus a कैसे जो हमलों के values होती है इंटिग्रल की limits integral की limits a to b होती है तो n h is b minus a upper limit minus lower limit to e to the power a e to the power b minus a minus 1 that is limit h tends to 0 ठीक है बस अब इसके बाद में क्या हो जाएगा देखें e to the power a अंदर multiply कर देता हूं तो यहां से में पास में देखें limit h tends to 0 तो हट गया तो यह देखा e to the power b minus e to the power a यह हम लोगा इसका final answer आ गया भास में देखें प्रह है जाल ढूटिए आता है जाएगा अगर एगज़ टो कर दो यह लोगा है झाया अभज़ देखें अबें दोग से इसका रार जाता है